ये देखिए गाइस, यम्मी टेस्टी क्रिस्पी कुरकुरे या पॉप्स, जो कि बच्चे इनके आगे कुरकुरे खाना या फिर चिप्स मांगना भूल जाएंगे। टी टाइम स्नैक बच्चों का, बड़ों का, सबका फेवरेट यम्मी टेस्टी हमारा ये स्नैक। तो चलिए देखते हैं कि ये कैसे हमने बनाया है, बहुत इजी ढंग से। हेलो एवरीवन, आप सबका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल Chhaya mishra में। आज हम बनाने जा रहे हैं पॉप्स यानी कुरकुरे। तो चलिए देखते हैं कुरकुरे पॉप्स कैसे बनाते हैं। तो ये चावल हमने नॉर्मली चावल ले रखा है जो कि घर में हम खाते हैं। बस एक बाउल चावल हमने भिगो करके रखा दिया था 2 से 3 घंटे के लिए। तो इसको हमने डाल दिया है मिक्सी के जार में। देखिए वॉश करके अच्छे से भिगो के रख देंगे, पानी बिल्कुल भी नहीं लेना है। देखिए पानी की जगह पर हम टमाटर ऐड करेंगे। एक बात और गाइस, आप देख सकते हैं ये टमाटर की आंख निकाल देंगे और इसको बारीक कट कर लेंगे, मतलब बहुत बारीक नहीं, कट कर लेंगे जिससे कि ग्राइंडर में ग्राइंड हो जाए। एक बात और गाइस, आप देखते रहिएगा, अगर आप टमाटर नहीं खाते हैं तो आगे हम बताएंगे कि टमाटर की जगह पर आपको क्या डालना है। तो ये देखिए इस तरह से हम आलू को छील लेंगे। बॉयल्ड आलू हैं तो 4 आलू हमने ले लिए हैं मीडियम साइज़ के। इनको कर लेंगे ग्रेट। वीडियो पूरी देखिएगा, पता चल जाएगा आपको आगे चलकर कि अगर हम टमाटर नहीं ऐड करते तो किन किन चीज़ों को डालकर ग्राइंड कर सकते हैं चावल को। तो ये लास्ट में हम बताएंगे। तो देखिए जो हमने पेस्ट बना करके रखा था उसको हम इसमें ऐड कर लेंगे। यह भी आपको बहुत ज़्यादा रनिंग कंसिस्टेंसी का दिख रहा होगा, मगर अभी ऐसा नहीं है। आगे देखिएगा कि ये हमारा बैटर कैसे और कितना स्मूथली हो जाता है। बहुत टेस्टी लगता है खाने में। देखिए आलू की वजह से सॉफ्ट रहता है और चावल की वजह से क्रिस्पी हो जाता है। तो चलिए देखते हैं, इसको मिक्स करते हैं और इसमें कुछ इंग्रेडिएंट ऐड करते हैं, जैसे कि हमारे ड्राई मसाले। आप बिल्कुल सॉल्ट का बनाना चाहते हैं या जो भी मसाले ऐड करके बनाना चाहते हैं आप बना सकते हैं। तो गाइस देखिए टमाटर पीस के डाला था, कितना अच्छा बैटर लग रहा है, पिंकी पिंकी बिल्कुल। तो ये देखिए हमने चिली फ्लेक्स डाल दिया है स्वाद के अनुसार, या आप तीखा जैसे भी खाते हो। ये हमने डाल दिया धनिया पाउडर हाफ टेबल स्पून। ये हमने ऐड करी हींग 3 से 4 पिंच, स्वाद बढ़ाती है, डाइजेशन सिस्टम भी अच्छा रखती है। ये देखिए हमने ले लिया है ऑर्गेनो 1 स्पून के करीब। एक बात और गाइस, आप ऑर्गेनो नहीं ऐड करना चाहते तो आप धनिया पत्ती भी ऐड कर सकते हैं, मगर धनिया पत्ती को बिल्कुल सूखा ड्राई करके डालना है। मतलब वॉश कर लीजिए, ड्राई कर लीजिए, उसके बाद ऐड करिए, वरना हमारा बैटर गीला हो जाएगा। तो देखिए हमने हरी मिर्च वगैरह नहीं ऐड करी है, आप वो भी बारीक चॉप करके डाल सकते हैं। तो ये देखिए ऑर्गेनो डालने के बाद अब हम डाल देंगे नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग।
और ये चाट मसाला, क्योंकि गाइस चटपटा तो होना है तो फिर चाट मसाला तो पड़ेगा ही पड़ेगा। इनको सबको हम कर लेंगे मिक्स। और अब इसमें हम डालेंगे 2 स्पून गरम गरम खौलता हुआ ऑयल, जिस ऑयल में हम फ्राई करेंगे। ये देख सकते हैं गाइस, क्योंकि ये हमारे जो पॉप्स हैं इनमें क्रिस्पनेस बढ़ाएगा और स्वाद भी। ये देखिए इस तरह से हम मिक्स कर देंगे सिर्फ 2 स्पून, इससे इसमें खस्तापन भी आएगा और टेस्टी लगेगा। इस तरह से मिक्स करेंगे। और आज जो पॉप्स की हम ट्रिक्स बताएंगे ना आप लोगों को, उससे बिल्कुल भी हाथ गंदे नहीं होने वाले हैं। तो ये देखिए गाइस, आज हम बनाना बताएंगे पॉप्स इस पॉलीथीन से, देख सकते हैं, जिसमें आपके बिल्कुल हाथ नहीं गंदे होंगे, आपको टेंशन भी नहीं करनी पड़ेगी और बिल्कुल भी आसानी से, बिल्कुल आसानी से बनकर तैयार हो जाएंगे। तो ये देखिए हमारी पॉलीथीन छोटी है थोड़ी सी, इस वजह से हमने थोड़ा सा तिरछा काटा है, जिससे कि थोड़ा सा उसको हमें बेस मिल जाए पकड़ने के लिए। आपके पास अगर बड़ी पॉलीथीन हो तो आप बड़ी पॉलीथीन भी ले सकते हैं और गाइस कोन भी ले सकते हैं, जो कि हम केक वगैरह सजाने के लिए कोन्स यूज़ करते हैं वो भी ले सकते हैं। लेकिन हमने अभी इस समय सिर्फ एक पॉलीथीन ली है, जिससे कि आप देखिए नॉर्मल कोन किसी के पास नहीं होती है, तो इस वजह से हमने पॉलीथीन ले ली है। अब इसमें ये बैटर भर देंगे और आप देखिएगा, बिल्कुल देखिए अभी तक आप हमने बिल्कुल हाथ नहीं लगाया है बैटर के अंदर, हमारा हाथ बिल्कुल गंदा नहीं हुआ है। तो आप देखिए इस तरह से हम भर लेंगे, जितना आपकी पॉलीथीन में आ जाए बैटर या जितना आप कैरी कर पाएँ बस उतना ही ले लेंगे। और ये देखिए इस तरह से आ गया, हमारी छोटी पॉलीथीन थी इसलिए तो आधा आया है बैटर। तो ये देखिए ऊपर के साइड में रबड़ बैंड आप अगर नहीं कैरी कर पाते हैं तो आप रबड़ बैंड लगा दें, जिससे कि आपके कैरी कर लें, ऊपर से बैटर निकले नहीं। तो ये देख सकते हैं गाइस, अब हम इसमें होल करेंगे, यानी कैंची से कट करेंगे, जितना मोटा पॉप्स आपको चाहिए उसी हिसाब से। तो देखिए हमने इतना मोटा कट कर दिया है इसको, बिल्कुल हाथ से नहीं बनाना पड़ेगा और टच भी नहीं करना पड़ेगा। तो देखिए एक थोड़ा सा डो डालकर हम देख लेंगे कि हमारी कढ़ाई अच्छे से हो गई है या नहीं। तो देखिए बढ़िया हाई फ्लेम पर हो गई है कढ़ाई हमारी। तो इसको अब हम इसमें डालेंगे पॉप्स। तो ये देखिए इस तरह से हम करते जाएंगे और अपने नाइफ से हटाते जाएंगे। जिस तरह से पॉप्स होते हैं बस उसी तरह से थोड़ा थोड़ा हल्का हल्का सा दबा करके इस तरह से हम कट करते जाएंगे। ये देखिए जितना आपको बड़ा चाहिए पॉप्स, बड़ा चाहिए पॉप्स तो आप बड़ा धारीदार लाइन निकाल दें, छोटा चाहिए पॉप्स तो थोड़ा सा दबाएं तो आसानी से निकल जाएगा। तो देखिए एक बात और गाइस हम आपको बताना चाहेंगे, ये हमारी थोड़ी गहरी तली की कढ़ाई थी, इस वजह से आपस में ये चिपक रहे हैं, ठीक है, चिपक जा रहे हैं। अगर आपके पास जलेबी वाली कढ़ाई जो होती है, छिछली कढ़ाई, फैली हुई, तो जिसका पेंदी जो होती है फ्लैट होती है वो वाली अगर कढ़ाई है तो वो बेस्ट है, वो आपस में चिपकेंगे नहीं। तो ये देखिए, लेकिन इसमें भी कोई प्रॉब्लम नहीं आई है। जो हमारे चिपक गए थे उनको हमने धीरे से स्पून से या करछुल से अलग कर दिया है, तो वो अलग हो चुके हैं। और देखिए हाथ बिल्कुल साफ़ हैं, हमारे पॉप्स बन चुके हैं और हाथ बिल्कुल भी साफ़ है, बिल्कुल गंदे नहीं हैं। तो आप देख सकते हैं इसी तरह से हम हिलाते हुए फ्राई कर लेंगे, बिल्कुल कोई दिक्कत नहीं होगी और बहुत यम्मी बनेंगे ये पॉप्स, जो कि छोटे बड़े सभी को पसंद आएंगे। और ये घर में हम बना रहे हैं तो तीखा और मसाले अपने हिसाब से एडजस्ट कर सकते हैं। तो ये देखिए इस तरह से हम छुटाते जाएंगे। अगर आपस में कोई चिपक गया है, जैसे हमारी गहरी तली की है तो आपस में चिपक रहा है, तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, ऐसे हल्के से करछुल से छुटा देंगे, बहुत आसानी से छूट जाएगा, कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी, बहुत टेस्टी बनेंगे। तो ये देख सकते हैं गाइस कितने यम्मी लग रहे हैं और कलर देखिए आप इसका, एकदम से यम्मी और टेस्टी कलर आ रहा है, आप देख सकते हैं। ये देखिए, तो इसी तरह से हम सारे के सारे बना के रख लेंगे। इसकी पहचान और एक है, जैसे आप लोग कहेंगे कि ये फ्राई हो गए हैं कैसे पता चले, तो इसमें बबल्स आना कम हो जाएंगे, उसी हिसाब से आप समझ लीजिए कि फ्राई हो गए हैं। वैसे तो कलर से ही पता चल जाएगा, एकदम बढ़िया गोल्डन हो जाए, ब्राउन, गोल्डन ब्राउन, तो उसी से पता चल जाएगा कि हमारे पॉप्स हो चुके हैं। मगर फिर भी इसमें बबल्स आना भी कम हो जाएं, ये भी एक इंडिकेशन है कि इसके अंदर बबल्स आना कम हो जाएं। बस फ्लेम का ध्यान रखना होगा, डालते समय हाई फ्लेम पर रखें और फिर मीडियम फ्लेम कर दें, लो फ्लेम बिल्कुल मत करें वरना सख्त हो जाएंगे, हार्ड हो जाएंगे। तो ये देख सकते हैं गाइस कितने यम्मी लग रहे हैं देखने में, कितने टेस्टी लग रहे हैं पॉप्स हमारे। ये देखिए, और फूले हुए इतने हैं, ये देख सकते हैं अंदर से फूले हुए इतने हैं कि आप देख ही सकते हैं। तो अगर ये लास्ट में ट्रिक यही है कि आप जहाँ पर चावल पीस रहे थे वहाँ पर दही डाल सकते हैं 2 स्पून के करीब, या फिर पानी ऐड कर सकते हैं। तो अगर हमारी ये रेसिपी पसंद आई तो लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर।